अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपको बोर्ड टॉपर्स मैथ का पेपर दिखाऊंगा कि बोर्ड टॉपर्स मैथ का पेपर कैसे सॉल्व करते हैं और कैसे 75 बाई 75 मार्क्स स्कोर करते हैं। देखिए, उन्होंने ये अरफा मियाँ स्टूडेंट्स है, बहुत ज़हीन है, टॉपर है माशाल्लाह, अल्लाह ताला इनको कामयाबी और कामरानी से नवाजे। देखिए, उन्होंने पेपर कोर्स सोल्व किया, सारे M C Qs to the point solve किए। ये तो आपको बातें पता होती हैं, हम paper presentation में जाते हैं। स्टूडेंट्स देखिए, उन्होंने subjective part one, question number two, short question. देखिए उन्होंने, आप देखें क्वेश्चन है फाइंड ट्रांसपोज। इतना टाइम होता है कि हर स्टूडेंट अच्छी तरह लिख सकता है कि क्या क्वेश्चन क्या है, लिखना इतना टाइम होता है। अगर आप लिख लेंगे तो फ़ायदा है, क्योंकि बोर्ड जो चेकर होता है उनको आपका क्वेश्चन पेपर देखने की ज़रूरत नहीं पड़ती। अब देखें उन्होंने क्वेश्चन लिखा, ये फूल बूटे बड़े अहम हैं, ये वाले, ये अट्रैक्टिवनेस क्रिएट करते हैं। जो चीज़ आपके पेपर में देखें, फूल बूटे बड़े इंपॉर्टेंट हैं, ये पेपर में अट्रैक्टिवनेस क्रिएट करते हैं कि पेपर को कैसे सोल्व किया जाए। ये बहुत अहम पॉइंट्स हैं। देखें अब उन्होंने हर क्वेश्चन मार्क्स पेपर में देखें कैसे लिखा है। ये मिस्टेक स्टूडेंट की यहाँ में माइनस आता है, तो क्वेश्चन देखें डिफरेंस आ गया तो उन्होंने लाइन लगा ली। ये बहुत ही बहुत अहम है। ये देखें कितना अच्छा बोर्ड पेपर सोल्व किया हुआ है उन्होंने। आपको बड़ी अहम बातें बताऊं, देखिए क्वेश्चन लिखा हुआ है। देखिए अब question number five, question number three start होगा। देखिए मुझे पता चल गया क्वेश्चन नंबर थ्री स्टार्ट हो गया है। देखिए और ये आखिरी चैप्टर्स के जो शॉर्ट क्वेश्चन आते हैं, तो उन्होंने डिस्टेंस का फार्मूला लिखा और उसको सोल्व किया। देखिए हर जो भी आपकी वो आएगी डेफिनेशन वगैरह आएगी, तो हर डेफिनेशन का आपने लाजमी वो एग्जांपल्स देनी है, क्योंकि एग्जांपल्स के मार्क्स वो लाजमी देते हैं। स्टूडेंट्स ये बातें बहुत अहम हैं, ये आपको लाजमी फॉलो करनी चाहिए। मेरा मेन मकसद ये नहीं है आपका टाइम वेस्ट करना, मेरा मेन मकसद तो आपको गाइड करना है। अल्लाह ताला मेरी दुआ है सबको कामयाबी और कामयाबी से नवाजे। तो बड़ी बातें हैं जो आपको बताने वाली हैं। जो स्टूडेंट्स लाजमी गलतियां करते हैं, लाजमी गलतियां करते हैं, तो उनको सीखना चाहिए। देखें एग्जाम्पल आई, डेफिनेशन आई, साथ एग्जाम्पल लिखी हुई है। देखिए अब उन्होंने ये पॉइंट जो लिखा हुआ ना, ये वाला, इसका मतलब होता है कि ये इसका हवाला है, ये इसका जनरल फार्मूला है, इसको ऐसे भी लिख सकते हैं। तो ये हमारे सब स्टूडेंट्स को ऐसा करना चाहिए। ये ये लाइनिंग है, ये क्वेश्चन नंबर फोर कितना अच्छा लिखा है, आप खुद देख रहे हैं, हर क्वेश्चन ने एक्सप्लेन किया हुआ है, साथ रफ अमल भी किया हुआ है कि चेकर को पता चल जाए। ये देखें, ये देखें ये देखिए हर जो डेफिनेशन लिखी हुई उन्होंने, हर डेफिनेशन पे उन्होंने एग्जांपल दी हुई है। एग्जाम्पल में टाइम नहीं लगता तो आपका पेपर बहुत अच्छा हो जाता है। और स्टूडेंट्स देखें उन्होंने कैसे पेज भरने वाली बात नहीं की कि एक पेज पर तीन सब लफ्ज़ लिख दूँ, चार लफ्ज़ लिख दूँ कि मेरी डेफिनेशन यहाँ से यहाँ तक आ जाए, तो इसके मार्क्स नहीं मिलने आपको। जो लिखा हुआ है और जो कितना खूबसूरत लिखा हुआ है वो आपके लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है। देखिए ये क्वेश्चन है, डायग्राम बेस्ड क्वेश्चन आया हुआ है, तो उन्होंने बाय पैथागोरस थ्योरम, हर थ्योरम का हवाला देना बहुत अहम होता है कि आपने कहाँ से उठा रहे हैं और आप कैसे सोल्व कर रहे हैं। देखें ये आया हुआ है ट्रायंगल रीजन क्या होता है, उन्होंने सारा रीजन बताया हुआ ट्रायंगल रीजन क्या होता है। अभी लॉन्ग की बारी आ गई, लॉन्ग में आपने कैसे अटैम्प्ट करना है पेपर। लॉन्ग देखे उन्होंने, ये देखो ये क्रैमर रूल आया हुआ है, तो उन्होंने पार्ट ए लिखा हुआ है, क्वेश्चन नंबर फाइव का पार्ट ए। देखिए उन्होंने कैसे लिखा हुआ है, मार्कर से एक्स की वैल्यू, वाई की वैल्यू एंड वह सोल्यूशन सेट लाजमी लिखना होता है। देखिए एंड वह सोल्यूशन सेट भी लिखा हुआ है। अब आगे देखिएगा क्वेश्चन नंबर फाइव देखें, बी पार्ट, क्वेश्चन नंबर फाइव का ए पार्ट पर लिखा, अब क्वेश्चन नंबर फाइव का बी पार्ट लिख रहे हैं। बी पार्ट देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है। मैं बार बार ये बात करता हूँ, कपड़े तो हर कोई पहन लेता है, लेकिन बनना और संवरना वो आपके मेकअप से होता है। तो यही आपका पेपर है, याद तो हर कोई कर लेता है, तो याद के बावजूद आपका पेपर में खूबसूरती लाना, मेकअप करना, ये हर स्टूडेंट्स की बस की बात नहीं होती। तो ये देखें आप लॉन्ग क्वेश्चन नंबर सिक्स देखें कितना खूब, क्वेश्चन नंबर सिक्स लॉन्ग क्वेश्चन कितना खूबसूरत लिखा हुआ है, इतना खूबसूरत पेपर देखें आप। आप क्वेश्चन नंबर सिक्स का बी पार्ट देखें। आप सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट जो आपका थ्योरम है वो आठ मार्क्स का है और वो आपने कैसे अटैम्प्ट करना है। स्टूडेंट्स फर्स्ट ऑफ ऑल जो फिगर है वो तो आपने यहाँ बनानी है, ये मिस्टेक स्टूडेंट्स हुई है। और दूसरी बात यह है कि फिगर को आपने पेंसिल से नहीं बनाना, बोर्ड में जो भी आपकी पिक्स होंगी वो आपको पेंसिल से आपने नहीं बनानी, वो आपने हमेशा वो यूज़ करना है, पॉइंटर यूज़ करना है, पेन यूज़ करना है। ये पेपर कंस्ट्रक्शन, ये पेपर की इंस्ट्रक्शंस में सारा लिखा होता है। ये देखिए कंस्ट्रक्शन लिखी उन्होंने। अब ये देखिए उन्होंने common side angle side postulates और देखिए कंक्लूजन एंड पे लाजमी लिखा हुआ है। देखिए कितना खूबसूरत, आपको एक ओवरव्यू दिखा दूं, ये देखें ये माशाल्लाह बच्चे हैं, बहुत ज़हीन हैं, अल्लाह ताला इनको बहुत कामयाबी कामयाबी सुनवा दे। देखिए जो बाकी पेज बच गए हैं उनको आपने क्रॉस लगा देना है। आपका कोई भी क्वेश्चन हो आप लाजमी मुझसे पूछिएगा। जज़ाकल्लाह खैरा।